नमस्कार दोस्तों इस्टे हेल्दी में आपका स्वागत हैं ोच्पनलत यानि की माजूफल एक चमतकारी ओशदी है दोस्तो प्रकति ने हमें जड़ी ब्यूटिने के नायब खजाने की सोगा़ दी है ये चमतकारी ओशदी मुँके सबी संक्रमणों को ठीक करता है और ये विशेश रूप से ये मूँ में किसी भी संक्रमन का उपचार करने के लिए सबसे अच्छा है माजू फल में कसैले या एस्ट्रिजेंट गुण होते हैं जिससे ये दातों, गर्बधारन, ल्यूकोरिया, तूटी हुई हटी और मूँ के छालों के लिए बहुत बढ़िया दवा है तो आईए जानती हैं चमत कारिक माजू फल के चमत कारिक फायदे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें माजू फल में मौजूद एस्ट्रिजेंट आखों की रोश्णी बढ़ाने में सहायक होता है माजू फल में पाय जाने वाले सम्रत एंटी ओक्सिडेंट, सर्वाइकल कैंसर और ब्रेस कैंसर को रोख सकते हैं अगर आप मदमे से पीडित हैं, तो आज ही से माजू फल का सेवन करना शुरू कर दीजिए क्योंकि इसमें गैलिक एसिट पाया जाता है, जो शुगर को रोखने में फायदे मन्द होता है माजू फल के फल का लेप बना कर तूटी हुई हड़ी पर बाहनने से जल्दी तूटी हुई हड़ी जुड़ जाती है मुँ में च्छाले होने पर माजू फल का एक छोटा सा टुकड़ा ले और चूसते रहें जिससे जल्दी मुँ के च्छाले ठीक हो जाते हैं दाटों में तेज दर्द हुने पर माजू फल को पीस कर दाटों के नीचे दवा कर रखे इससे तेज दर्द में चल आरा मिलता है तथा दाटों से खून आना बंध हो जाता है माजो फल को घिसकर या पीसकर बने चून 3-6 ग्राम की मात्रा में सुबह शाम खुरांग के रूप में सेवन करने से दस्त में लापतायक होता है दोस्तों किसी भी बिमारी या फल से जुड़ी जानकारी पाने के लिए हमें कमेंट करें मैं आशा करती हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करें शेयर करें हमारे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद